बाम पंती उगरबादियों का ना तो भारत के समिधान में विश्वास है ना भारत के लोकतंत में विश्वास है वे हिंसा के माध्यम से सत्ता हत्याना चाहते हैं मोधी के इंडिये सरकार के इस दस बरसों में 509 अपने जमानों ने भी जान गवाई हैं तो 2024 के मात्र 6 महीनों में 166 बाम पंती उगरबादियों को मार गिड़ाया गया है लोकसवामी चर्चा के दोरान आजगरी राजमंत्री नित्यादन राय ने बाम पंती उगरबाद पर जबाब दिया उन्होंने बताया कि पिछले दस बरसों में किस तरह से बाम पंती उगरबाद में बद्दावाया है और कैसे ए लोग आत्म समरबढ कर रहे हैं उनकी इस भासर पर सदन में जमकर हंगामा भी हुआ दुनिये नित्यादन राय ने बाम पंती उगरबाद को ले करके क्या आगड़े गिना है बाम पंती उगरबाद इस देश की आंत्रिक सुरक्षा के लिए चुनौती है खत्रा है महोदय बामपंती उगरबादियों का ना तो भारत के समिधान में विश्वास है ना भारत के लोकतंत्र में विश्वास है भारत राष्ट के संस्थापक सिध्यानतों में इनको कोई भरोसा भी नहीं है बेहिंसा के माध्यम से सत्ता हतियाना चाहते हैं इन्हेंना लोक तंत्र में विश्वास है और इस बिचारधारा वाली सारे संगठन भारत की मूल भावनाओं पर हमेशा प्रहार करते रहते हैं इन बामपंथी उगरवादियों ने हजारो हजार निर्दोस लोगों की हत्या की है आप तो ये बताओ दस ने होजार दस से लेके अभी तक कितनी कमी आ गई है इसमें महिलाएं और बच्चे हैं महदै जो पड़भाप पड़ा है उसको मैं एक तुनात्मक आक्रों के माध्यम से मैं इस देश को और इस सदन को मैं बताना चाहता हूँ महदै ल्डवलू इहिंसा की घटना है मैं 2004 से अप्रैल 2014 तक जो हुई वह 16,274 हुई थी जो मैं 2014 से अप्रैल 2014 तक की जो घटना हुई है वह 7,696 में है जिसमें 35% की कमी आई है महदै सही स्रक्षा बलों के जवान जिन्होंने अपना जीवन खोया है वो उनके यानि की सामने वाले की जब सरकार थी 2004 से 2014 की तक की उसमें 1824 जवानों ने अपनी जान गवाई थी और इन 10 बर्षों में मोदी के इंडिये सरकार के इस 10 बर्षों में 509 अपने जवानों ने भी जान गवाई है और इस प्रकार से जब देखेंगे तो 72% की कमी हुई है नागडिक जिन्होंने अपना जीवन खोया है उनके 10 बर्षों में यानि 4 से 14 के बीच 4,744 नागडिकों ने अपना जीवन खोया है और मई 2014 से 24 के बीच 1481 यह भी ठीक नहीं है लेकिन नागडिकों की जान गवाने में कमी आई है जो बामपन्थी उगरबादियों द्वारा उनकी हत्याक की जाती है 79 परतिसत की इसमें कमी आई एल डवलू इहिंसा में जान गवाने वाले नागडिकों और सुरच्छा बलों के सहीच जवानों अगर देखे एक साथ तो 6568 जवानों और नागडिकों की हत्या हुई थी जो घटकर 2014 से 24 के बीच 1990 हो गई इसमें 70 परतिसत की कमी आई महदै इस प्रकार से एक आकरे जो जान गवाने वाले नागडिकों तो था सहीद सुरच्छा कर्मियों की संख्या जो पहले थी 2010 की उस हिसाब से 86 परतिसत की कम्याई है 86 परतिसत की कम्याई है और हिंसा की घटनाओं में 73 परतिसत की कम्याई होगोलिक दिश्टिकों से देखे तो पहले 126 यानि 2013 तक 126 यानि 126 2013 में था जो अब घटकर 2024 में 38 जिले रह गये हैं 2010 में 96 जिलो जिले थे जो कम होकर 2023 में 42 जिले हो गये हैं 2010 में 465 थानों में LWE का प्रभाब था जो 2023 में घटकर एक सौ थानों में रह गया है और महदय में 2024 की बात करूं तो 2024 के मात्र छे महीनों में 166 बाम पंती उगरबादियों को मार गिराए गया है जो एक रेकॉड है इन छे महीनों में 600 से जादा बाम पंती उगरबादियों ने आत्म समर्पन किया है महदय आत्म समर्पन किया है यह दरसाता है कि 10 वर्सों के इस इंडिये नरेंद्र मोदी जी की सरकार के नित्रुत में उनके संकल्प और उनके प्रिर्णा में मान्ये ग्रीमंत्री जी के मार्ग दर्शन में जो प्रयास किये गए है उसका परभाब असपस्ट दिखाई पड़ता है और आगे आने वाले दिनों में भारत से बाम पंती उगरबादियों को समात कर दिया जाएगा